नमस्कार, स्वागत है आपका NEWZ World India में। आपके साथ मैं हूँ पारुल त्यागी। एक नजर डालेंगे पांच मिनट में पच्चीस खबरों पर। दिल्ली से लखनऊ जा रही शताब्दी एक्सप्रेस ट्रेन में आज सुबह आग लग गई। ये आग गाजियाबाद रेलवे स्टेशन पर खड़ी शताब्दी ट्रेन के पार्सल वैन में लगी, जिसके बाद स्टेशन पर हड़कंप मच गया। रेल अधिकारी मौके पर पहुंच गए और कुछ देर बाद आग पर काबू पा लिया गया। दिल्ली में राशन की डोर स्टेप डिलीवरी मामले पर मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने समीक्षा बैठक बुलाई है। एक दिन पहले ही शुक्रवार को केंद्र सरकार की ओर से चिट्ठी लिखकर केजरीवाल सरकार की मुख्यमंत्री घर का राशन योजना पर रोक लगाने को कहा गया था। मुंबई के एंटीलिया केस का सच तलाशने में NIA की टीम जुटी हुई है। टीम ने अंबानी के घर के बाहर मुंबई पुलिस के पूर्व अधिकारी सचिन वाजे को बीती रात कुर्ता पजामा पहनाकर सीन का रिक्रिएशन किया। NIA का दावा है कि 25 फरवरी की रात को सीसीटीवी में कैद हुआ संदिग्ध सचिन वाजे ही था। शिरोमणि अकाली दल के प्रमुख सुखबीर सिंह बादल को कोरोना संक्रमित होने के बाद एक दिन बाद गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में भर्ती कराया गया था। मेदांता अस्पताल में भर्ती होने के बाद सुखबीर सिंह बादल से उनके पिता और पार्टी नेता प्रकाश सिंह बादल ने वीडियो कॉल पर बातचीत की। देश में कोरोना संकट एक बार फिर पैर पसारने लगा है। Maharashtra कोरोना का हॉटस्पॉट बन गया है। देश में 112 दिन बाद रिकॉर्ड पहली बार करीब इकतालीस हजार कोरोना के केस सामने आए, जबकि एक सौ अट्ठासी लोगों की जान चली गई। माफिया मुख्तार अंसारी पर यूपी पुलिस ने एक और बड़ी कार्रवाई कर दी है। मुख्तार अंसारी और उसकी गैंग पर उत्तर प्रदेश पुलिस ने गैंगस्टर एक्ट लगा दिया है। पुलिस के अनुसार मुख्तार अंसारी द्वारा अपने लेटर पैड पर गलत तरीके से शस्त्र लाइसेंस दिलवाने की सिफारिश की गई थी। आज ताजनगरी आगरा को बड़ी सौगात मिलने वाली है। आगरा के जिला योजना 2021-22 पर अंतिम मोहर लगेगी। डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा मौजूद होंगे और उनकी मौजूदगी में 510 करोड़ रुपए की जिला योजना को हरी झंडी दी जाएगी। उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रशासन को सड़कों पर और सड़कों के किनारे अतिक्रमण कर बनाए गए धार्मिक स्थलों को चिन्हित कर इनकी सूची शासन को भेजने के लिए कहा था। अब यूपी की योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व वाली सरकार अतिक्रमण कर बनाए गए धार्मिक स्थल हटाने के लिए कानून बनाने की तैयारी में है। मैसेजिंग ऐप व्हाट्सएप का सर्वर शुक्रवार की रात डाउन होने के चलते भारत समेत दुनिया के तमाम देशों में कुछ देर के लिए ये ठप रहा। भारत में रात 11 बजे के दौरान व्हाट्सएप डाउन हुआ और फिर लगभग आधे घंटे के बाद रात के 12 बजे से पहले ही व्हाट्सएप सामान्य तरीके से काम करने लगा। फटी जीन्स वाले बयान को लेकर मुख्यमंत्री TirathSinghRawat की चर्चा अभी खत्म भी नहीं हुई थी कि उनके ही मंत्री गणेश जोशी अपने बयान की वजह से विरोधियों के निशाने पर आ गए। गणेश जोशी ने कहा था कि महिलाओं को घर में रहकर बच्चों की देखभाल करनी चाहिए। आज यानी 20 मार्च से दरियागंज को कश्मीरी गेट से जोड़ने वाली सड़क बंद रहेगी। ये फैसला चांदनी चौक सौंदर्यकरण प्रोजेक्ट को लागू करने के लिए लिया गया है।
एशिया के सबसे बड़े बाजारों में से एक सदर बाजार इस वक्त दोहरी मार झेल रहा है। होली का मौका है, लेकिन कोर्ट के आदेश के बाद नो स्क्वेटिंग जोन में रंग गुलाल या पिचकारी नहीं लग रही है तो बाजार की सेल भी गिरी हुई है। इस बार होली के लिए चीन का गुलाल या पिचकारी भी बाजार से पूरी तरह से गायब है। Maharashtra में कोरोना के प्रकोप को देखते हुए मध्य प्रदेश सरकार ने फैसला किया है कि 20 मार्च से Maharashtra से आने वाली बसों को मध्य प्रदेश में आने नहीं दिया जाएगा। यही नहीं, मध्य प्रदेश से भी कोई बस 20 मार्च के बाद Maharashtra नहीं जाएगी। देश में एक बार फिर मौसम करवट बदलने वाला है। कई राज्य ऐसे हैं जहां तापमान में बढ़ोतरी है, लेकिन कई राज्यों में अभी भी बारिश पड़ने की संभावना है। मौजूदा समय में बेहद सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ उत्तर भारत के पहाड़ों की ओर बढ़ रहा है, जो 20 मार्च के आसपास पश्चिमी हिमालयों के क्षेत्रों तक पहुंच जाएगा। गुरुग्राम में अब हर मंगलवार को मीट की दुकानें बंद रहेंगी। गुरुग्राम नगर निगम के इस फैसले पर एआईएमआई के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने पलटवार किया है। एक ट्वीट में ओवैसी ने कहा कि मीट लाखों भारतीयों का खाना है और इसे किसी अशुद्ध सामान की तरह नहीं देखा जा सकता। बिहार विधानसभा चुनाव में खराब प्रदर्शन के बाद जेडीयू इन दिनों संगठन को मजबूत करने में जुटी हुई है। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आरसीपी सिंह और प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा जिला स्तर पर कार्यक्रम कर कार्यकर्ताओं के साथ बैठक कर रहे हैं और उन्हें पार्टी को बूथ लेवल पर किस तरह से मजबूत किया जाए, इस संबंध में भी निर्देश दे रहे हैं। केंद्रीय जांच ब्यूरो ने कैडबरी इंडिया लिमिटेड के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है। भ्रष्टाचार एवं अनियमितता के द्वारा हिमाचल प्रदेश की बद्दी में एक फैक्ट्री का लाइसेंस लेने के आरोप में कंपनी पर यह मामला दर्ज किया गया है। देश में कोरोना की दूसरी लहर पैर पसारने लगी है। वहीं हवाई यात्रा के दौरान अगर कोई यात्री कोरोना के नियमों का पालन नहीं करता तो एयरलाइंस की ओर से उस पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के एक वैक्स स्टैचू को एक म्यूजियम से हटा दिया गया है। टेक्सास शहर में मौजूद ट्रंप का ये स्टैचू उत्तर कोरिया के लीडर किम जोंग उन और रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के बीच मौजूद था। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इस वीडियो में बाइडेन विमान की सीढ़ियों पर चढ़ते समय लड़खड़ाते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि उन्होंने अपने आप को संभाल लिया और गनीमत रही कि उन्हें कोई चोट नहीं लगी। साउथ फिल्म इंडस्ट्री के मशहूर एक्टर हंसिका मोटवानी इन दिनों अपने भाई की शादी की तैयारियों में व्यस्त हैं। हाल ही में उन्होंने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर एक फोटो शेयर किया, जिसे अब तेजी से जो वायरल किया जा रहा है। बॉलीवुड एक्ट्रेस आलिया भट्ट और रणबीर कपूर की शादी के चर्चे सुर्खियों में रहते हैं। हालांकि उनके पिता महेश भट्ट नहीं चाहते कि उनकी इतनी जल्दी शादी हो। अगर आप 90 के दशक के गानों के दीवाने हैं तो आपने सिंगर अलका याग्निक के गाने जरूर सुने होंगे। गायिका आज अपना जन्मदिन मना रही हैं। अलका का जन्म कोलकाता के एक मिडिल क्लास फैमिली में हुआ था।
बिग बॉस 14 की एक्स कंटेस्टेंट निक्की तंबोली भी कोरोना संक्रमण का शिकार हो गई हैं। कोरोना पॉजिटिव होने पर बीएमसी ने उन्हें घर में ही क्वारंटीन किया है। निक्की ने खुद इस बात की जानकारी सोशल मीडिया के जरिए साझा की है। बॉलीवुड के खिलाड़ी Akshay Kumar की फिल्म सूर्यवंशी की रिलीज डेट का ऐलान किया जा चुका है, लेकिन फिल्म क्रिटिक और एक्टर कमाल आर खान का कहना है कि अक्षय की फिल्मों को खरीदार नहीं मिल रहे हैं और बेल बॉटम और सूर्यवंशी रिलीज नहीं होगी। 5 मिनट 25 खबरों में फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए NEWZ World India.